हेलो गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब और आज मुझे जाना है कहां जाना है आप सब कोई पता होगा फिर से वही ससुराल हाल तो आज बहुत सारा मतलब मजा कर लियां मस्ति कर लिया हाँ पे बहुत सारा इन तो देखिए अभी मैं जारी हो तेयार होने अभी मैंने कपड़े यहां पे साड़ी निकाल के रखा है और बस यही है आना और जाना यही और अभी मैं यहां चत पे हूँ यह देखिए यहां पे और मुझे बहुत ही जादा घबडाहट हो रही है क्योंकि मम्मी होती तो काश मतलब कि यह नहीं कि बहने कभी एसास होने देती है बट मा की एक बात ही अलग होती है यहां तो अपने से खरिदारी करो खुद से रखो वहां से भी क्या ले जाना है आपको खुद से डिसाइड क हमारा ना ससुराल से कभी हुआ है लाइफ में ना कभी मायके से क्योंकि बहनों के हां हो तो अब क्या विदाई और क्या आया मिला अब चले गए वो कभी आई मिली चली गई बहुत ही जादा मुझे न मैं बहुत जादा मम्मी को मिश करती हूँ और आज तो मुझे बहुत ही जादा उनके यादा आ रही है काश वो होती तो शायद ऐसा नहोता बैठी थी मैं बस यही इन फूलों के पास ऐसी ही तो हमारी जिंदगी है रोज सुबह होते ही शुरू हो जाती है, साम होते होते मुझा जाती है अच्छा लगा यहां आके थोड़ा टाइम भी ताके पौदों के साथ, इन लोगों के साथ, बनारस घूम के अभी आज जाना है, थोड़ी टाइम में निकलूंगी मेरा ना जाने का मन नी कर रहा है, मुझे जाना है ससुराल और मेरा मन नी कर रहा है, मतलब मन कर भी रहा है नहीं भी कर रहा है मैं लेट गई हूँ पहन के देखे त्यार हो गई हूँ, बस बाल बनाना बाकी है और मन ही नी कर रहा मेरा, देखे मेरा सारा सामान जो है पैक हो गया है यह मेरा क्या बोलते हैं पर्स है यह मैं जाये का मनने के करा जाये करा और मुझे दस मिनट में निकलना है और मैं इन कलेजों के टुकडों को छोड़ के जाने का मनने करा दिखाव हूं उनको जैसे हम वहां से निकले ना बहुत ही जादा जाम था और आप देख सकती है मतलब आगे से पूरा पीछे तक बहुत ही जादा जाम था और मतलब की बस मैंने यहां से रुकाई इतना सा थोड़ा सा सूट किया उसके बाद मैंने सूट नहीं किया उसी से मेरे को बस वो गाड़ बहुत ज़ादा अच्छे होंगे और स्रक्षित होंगे बहुत दिनों के बाद ऐसे मैं बोल रही हूँ क्योंकि मैं पता है आप सबको मैं घर आ गई हूँ थोड़ी टाइम भी पहले आई हूँ और आने के बाद जल्दी से मतलब की खाना बनाना था मुझे आते ही सबकी ये ड्यूटी होती है और पूरा घर मतलब की जो मैं जाने से पहले अपना होम टूर कराके गई थी सारा घर सेट किया था सारा अलमारी मतलब कोई एक मेरी चीज अपने जगा पे नहीं है किचन का हाल इतना बेहाल है इतना बेहाल है मतलब सबकुश एकदम क्या बताओं मतलब दो दिन घर समालने को मिल जाया तो समझ में आ जाता है एक हपते भी नहीं हुए घर ही नहीं पहचान में आई कि ये वही है जिसको मैं छोड़के गई थी ऐसे तो सब अच्छे हैं मैं भी अच्छी हूँ आप सब कैसे हैं मुझे बताइएगा वहाँ पे क्या होता था था कि सिस्टर लोग हैं तो वो नहीं बोलती कि रूम में वीडियो नहीं बनाना है आपको जब आप हमारे साथ हो तो सिर्फ बाते करिये दी और जब हम बाहर मतलब गुमने गए तो बहुत सारी चीजे मैंने आप सब को दिखाई घाट और घाट की आरती वो भी मैं आप सब को दिखाऊंगी वीडियो बना ली हूँ लेकिन फिर मैं यहां आ गई तो फिर मैंने यहां का आप सब को बता दिया कि मैं आ गई हूँ लेकिन वो वीडियो जो है मैंने बना ली आप सब को दिखा दूंगी और थैंक्यू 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 सो मच आप सब का मुझे इतना साहरा अच्छे अच्छे कमेंट अच्छे अच्छेश, अब अनारस की बारे में मतलब जो मैंने दिखाया वो आप सबको पसंद आया, और सौरी भी आप सबको आप सब पूछ रहे थी दिदी हम यहां से यह मिलना है मिलना है मैं नहीं मिली क्योंकि सबकी कुछ न कुछ प्रॉबलम होती है कुछ मजबूरिया होती है चाहे अब कितने भी social media platform पे हो I think आप सब समझेंगी लेकिन हाँ जब मैं इनसे बोल रही थी अभी तो ये बोले कि कोई नहीं मतलब मैं इनके साथ आऊंगे अपने हजबन के साथ हाँगी तो मैं जरूर पकका आप सब के साथ मिलूँँगी बहुत जल्द मैं फिर से बना रहा हुँझी मतलब एसे मत सोच मत लीजएगा कुछ और बस अब ही थोड़ी सी पूरे बस में मतलब मैंने एक भी वीडियो नहीं बनाया क्योंकि बहुत मन बहुत उदास था बहनों को छोड़के मतलब नहीं फोनी नहीं उठाई हूँ मैं और पता है बस में मुझे बहुत उल्टिया वगेरा होती है मतलब कि मुझे बहुत लगती है और अरम्या बहुत खुश है जो क्या-क्या लेके आई हूँ वो बैग में ही घुसी है पूरा बैग में उसको देखना है क्या मम्मी मेरे लेके आई है तो वो वहाँ बीजी हो गई है और मैं जा रही हूँ जल्दी से सोचा कि क्या बनाओं अ तोनिया उपाद्यार उनकी बेटी का बड़े था और मैं भूल गई तो सॉरी आपको क्योंकि वहां पे ना मैं ऐसे नहीं फोन न उठा के नहीं वनार पा रही थी और एक मेरी और एक सुस्क्राइबर है विपिन स्रिवास्तो जी जिनकी बेटी का नाम है सुर्भी स्रिवास् और जिनको भी मैं भूल गई हूं उनको सबको हैपी बड़े और सॉरी मैं आगे से आप सब पर ख्याल रखूंगी और और रोटी बना दूंगी तो उसको भी बहुत पसंदे बेटी को भी और सब हमारे हां मीठा कुछ ज्यादा ही खाते हैं हम लोग और मुझे बहुत चार इधर से उधर हो गई जा रही हूं सबकुछ अभी थोड़ा सा अराम करूंगी खाना बना के उसके बाद मैं सुबह से सब कल से मैं सब सिफ्ट वगरा इधर उदर जो भी है वो करना है वो करूंगी और मिलूंगी अभी आप सबसे थोड़ी दिर में जा रहे हूं पहले जहरे पे स्माइल प्रीज प्रीज कर लेजे मेरे चैनल को सब्सक्राइब याज से बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन जल्दी से आप सब को मिले बाल एक दम देख रहे हूं गीले गीले से बाल है और अभी धोके आई हूं जा रही हूं थोड़ा सा आवाज भी ना मतलब वैसी हो गया बदल गी है क्या होता है सफर करके आने ठकने के बाद ना थोड़ी से ठकान इतनी ज़्यादा हो जाती है और मुझे तो बहुत गंदा वाला मतलब मैं क्या बोलूं तो किचन में चलते हैं और फिर में अभी आप सबसे आके और मिलती हूं तो यहाँ पर ये दूद बहुत जड़ा बच गया था मैं आई तो क्योंकि बोल रहते कि चाय तो मैं एक एक कफी पीता था तुमारे बिना तो इसलिए तुमारे इससे का सारा दूद बचा हुआ है और तो मैंने सोचा कि कोई नहीं जल्दी जल्दी इसका ये बना देती बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है ब्रेड के साथ ब्रेड के उपर भी बनती है तो बहुत ज़्यादा यह अच्छी लगती है और यहां देखे यह बन गी इसमें थोड़ी सी मैंने चीनी मतलब डाल के दूद में रबडी जो है वो सिम्पल सी बना दी है तो किचन से म मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करूंगी यह है औरिगेंज का आवला सी काई रिठा पाउडर और मतलब यह आपको कैसे लगाना है कैसे आपको इसको यूज करना है पता है बालो के लिए आवला सी काई रिठा बरदान है मैं बहुत यूज इसको करती हूँ इसका यह मेरे लगाई और सुपध हो तो आपके बालों को अगर वाइट की वाइट मतलब हो रहे हैं या फिर जड़ रहे हैं साइन बालों की चली गई है तो उसके लिए बहुत ही जादा अच्छा है तो ये है औरिगेंज का प्योर नेचर प्रीमियम आवला पाउडर है इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल नहीं है और ये जो है वो इस तरह की प्लास्टिक की बॉटल में आती है इसका वेट जो है वो है 100 ग्राम है और इसका प्राइज है टू हंडेड़ फोर्टी सेवें है लेकिन लिंक दिया है उसके थू आप लेंगे तको डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा और यह जो है वो बालो को काला करने में बालो को साइन देने में हेल्दी रखने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है इन तीनों को आपको एक साथ या आप वहां से पर्चिस कर सकते हैं मैं बहुत दिन से इसको रखी थी मैं भूल जा रही थी आप सुब के साथ इसको शेयर करना तीसरा यह है मेरे पास यह है और इगेंज का यह है सिकाकाई पाउडर इस पे जो है वो बेटी देखिए इसका क्या मतलब डिब्बे का क्या मरमत हमारा मेरे बेटी की है इसका भी भाई-लिंक जो है मैंने डिस्किप्सर में दे दिया है तो आप इन तीनों को आपको कैसे यूज करना है आपको एक एक चमच लेना है और मतलब अपने बालों के लेंद्ट की हिसाब से और उसमें और उसको आपको पानी के साथ जैसे क उसका जिसे आप बालों पे लगाते हैं वैसे आपको बना लेना है और बालों में लगा लेना है और जब बाल सूख जाए कम से कम आपको आधा गंटे तक रखना है तो फिर आप इसको धो दीजिए और उसके बाद आपके बाल जो है एकदम साहीं मतलब बहुत अच्छे मिल पूरा सर में बहुत जादा दर्द हो रहा है सामको देखती हूं क्या खाने में क्या बनाती हूं और मिलती हूं मतलब की थोड़े देर बाद और उसके बाद रात का टाइम था तो ये मुझे कुछ पूछ रहा थे फोन में की मतलब कुछ तो मैं उनको यही बता रही थी वेटी ने वीडियो बनाया बोली कि मम्मी मेरी वीडियो जो में बनाती हूं आप कभी नहीं लगाती हो तो मैंने सोचा चलिए मैं लगा देती हूं